तो यार आज हम करने जा रहें एक comparison वीडियो बिट्विन बोट वेव फ्लेक्स कनेक्ट एंड बोट की लॉनर कनेक्ट के बीच में दोनों की दोनों पंदरा सु रुपे पे लॉन्च हुई थी फ्लिप कार्ड पे लिंक दे रहो नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके पर्चेश कर सकते हैं दोनों में आपको मलता है कोलिंग का function उसके साथ एक्जेक्टली सेम सेंसर आपे मलता है बट कौन सी value for money होगी क्योंकि जो बिल्ट है ना बिल्ट काफी अलग हैं दोनों का क्योंकि सब्सक्राइब कर दो नहीं है इनका फ्रेम की बिल्ट तो डेफरेंटली है फ्लेक्स कनेक्ट आपको प्रवाइड कर देख मैंने लिक बिल्ट है जो की काफी सुप्रियर साइड है सिलिकोन की स्ट्रेप दोनों में एक्जेक्ली से मलते हैं वहाँ पर कोई भी डिफरेंस नहीं है तो ओन हैंड या फिर मैं बोलो आपका रफ और डफ में डेफिनिटली फ्लेक्स कनेक्ट आपको बेटर बिल्ट क्वारेटी प्रवाइड कर दिया है अनधर हैंड हम अगर ल यह वर करता है तो वह है नाइन आउट ओफ टेन एंड एक्जेक्ली सेम चीज़ है रेचो एक पर डिस्प्ले होन हो जाएगी एंड वह भी हो जाती है दोनों वह वर करता है जहां तक स्क्रीन क्वालिटी की बात है यह आती है राउंड डायल में 1.28 इंचिस का पैनल यहां पर चाहिए तो रेचलीशन वाइस पर अगेन यह स्मार्टोष विन है बट जहां तक आउटवर में ब्राइटनेस लेवल खिर बात आती है एक्जेक्ली सेम फटी निट्स के ब्राइटनेस यह दोनों स्मार्टोष इस कंटेन कर लिए एक्जेक्ली सेम ब्राइटनेस के जुम हो गया है तो वह चीज़ है बैस में थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए था लूनर में बट अगेन यह प्रेफरेंस होती है अपनी अपनी स्क्राइटनेस के लिए आप यह ले सकते हैं एक नंबर ऑप स्पोर्ट मोड आपको इसकी अप्लिकेशन में मलते हैं यहां पर अपनी स्पोर्ट मोड जो की लिखा ही हुआ है अब आते हैं सेंसर वाइस सेंसर दोनों में एक्जेक्टली सेम आपको मलते हैं गीन हार्ट्रेट एस्पी और उसके अलावा स्ट्रेस मोनेटरिंग बट लूनर थोड़ी से आगे चली जाती इसमें आपको मलता है वोमन हैलक अपिशन विदिन स्मार्ट वॉच एंड उसके अलावा यार स्लिप मोनेटरिंग स्टैप मोनेटरिंग दोनों स्मार्ट वॉच आपको प्रवाइड करते हैं बट एकुरेसी जब मैंने दोनों की टेस्ट आउट की तो काफी ज्यादा मिलको डिफरेंस लगा मैंने ओन के मिलको सेंसर यहां पे भी बैटर मिले हैं उसके अलावा एडेसल फीचर में आपको अगीन लूनर स्मार्ट वॉच थोड़ी से बैटर मल दे बट एक चीज़ मिलको वे किनेक्ट में लगी जो बैटर है वो है इसका मेजिक वाला फॉंक्शन आप स्मार्ट वॉच मीज़ का युज़ करते हुए मिल्जिक सून सकते हैं वह चीज़ लूनर से मिसिंग है तो यार को यहां पर आपको फॉन्स निकाल के वहां पर बताना बड़ेगा भाट यहां पे जस्ट यूजिंग अर स्मार्टवॉच यू कन दोनों आपको यह 100 प्लस ओप्षेस का ओप्षिन देती हैं तो आप अपने कोरिंग कर सकते हैं चेक कर सकते हैं अप्लिकेशन का यूज करते हुए चेंज कर सकते हैं बैट्री वैकप के लिहाद से भी आपको दोनों में exactly same बैट्री बैट्री वैकप म दोनों में काफी अलग सा यूए मलता है मिरको यूए अगर बात करें तो वेव कनेक्ट का थोड़ सा बैट्र लगा इसका यूए काफी अच्छा फिल होता है आप डी टूदे लाइफ में इसको यूज करने वाले हैं तो यह एक प्लस पॉइंट निकल के आदा बट प्लस क जरी आपर थोड़ा माइनस पॉइंट भी है पहला चीज वो है इसका ब्लुडूट वाला फॉंक्शन यहां पर डिस्कनेक्ट काफी फ्रिक्वेंटली होती है मेरे पास करीब पांक से छे दिन से यह स्मार्ट रोच है और वो प्रोग्लम डेफिनिटली मिरको यहां पर आ लिए अपर ब्लुडूट वाला उप्शिन आपको ओन करना पड़ेगा तब ही आपको रिस्यूट कर पाएंगे बट इस ताइप की कोई भी दिक्कत आपको लूनर स्मार्ट रोच में नहीं मलते हैं ना तो कोई भी स्मार्ट रोच में आपको मलता है केलक्लेटर वाल उप तो यार लूनर स्मार्ट वोच में रोच में को वेव फ्लेक्स बैटर लगी जस्त एक दो चीज़ को छोड़के वह इसकी बिल्ड क्वारड़ी एंड सेकिंड चीज यह बैजल साइज थोड़ा सब बढ़ा दिये गया है वही दो फेक्टर है यहां पर में कंसिडर करने वा आप नहीं चाहिए दिन आप इसको ले सकते है बट मेरे प्रेफरेंस मानेंगे तो आप लूनर ही प्रेफर कीजी क्योंकि बैटर फीचर्स यह स्मार्ट वोच ओफर करते हैं बाद में बता जाए जी मेरे को यह वीडियो कैसे लगी अच्छे लगी नहीं लगी जो कमेंट ऋबढ़ आपको यह से लिओन के लिए लूनर्स यह चूनर्स यह भाइ